नमस्कार मैं प्री रंजन और आप देख रहे हैं ट्रीडर्स ड्रीम आज की इस एपिसोड में हम बात करने वाले हैं मोर्पेन लैब इस्टॉक के बारे में चुकि इस इस्टॉक का क्वर्टरली रिजल्ट आते हुए दिखा है फंडामेंटली यह स्टॉक है और इसका आरोई आरोसी यह बहुत ही स्टॉंग रहा है जिसमें हमने नेट प्रॉफिट में 40 पर्सेंट का और 20 पर्सेंट का उच्छाल इसके रिवेन्यू में दिखा है साथ में इवीटा और इवीटा मार्जिन भी बढ़ते हुए दिखा है अगर आपने इस श्टॉक को होल्ड कर रखा है तो प्रस्नली मेरा अपेनियन रहेगा कि इस श्टॉक को होल्ड बनाए रखे जहां यह स्टॉक पिछले तीन महिने से कॉंसलिडेट होते विए दिख रहा है वहीं इस श्टॉक के अंदर आपको सांधार तेजी दिख सकता ह तो इस श्टॉक को देखेगे तो इस श्टॉक का जो 200-day moving average है 50 रुपे का उसका support strongly दीख रहा है और इस सांधार quarterly result के बाद इस श्टॉक का जो target रहेगा वह 78-80 रुपे के आसपास का अगले तीन महिने में जरूर दिखेगा टेक्निकली strong stock दीख रहा है जिहां इसका RSI above 50 है और साथ में इस stock के अंदर हमने देखा कि 50% से यादा की quantity delivery के रूप में बाइंग होते दीख रही है तो बहुत ही standard result और टेक्निकली accumulate होते वह दीख रहा है पिछले तीन महिने से और मैं हमेशा से कहाता हूं जितना बड़ा जया dulu कि यह रहा है बसुटिए क करे दो यादा है जितना है